क्या ola इंडिया में सक्सेसफुल होगा या फिर यह भी एक बबल है जो कि बहुत जल्दी फटेगा? क्या ola सिर्फ मार्केट में हाइप क्रिएट करके रह जाएगा या फिर सरवाइव भी कर पाएगा? यह है एक बहुत बड़ा सवाल, तो इसका जवाब भी मैं दूंगा। सो गाइस, जुड़े रहिए हमारे संग एंड तक। 15 अगस्त को लॉन्च डेट के बाद 1 लाख प्री बुकिंग आ जाना, वो भी 48 घंटे के अंदर, कोई बड़ी बात नहीं है। और यह सिर्फ 1 लाख की प्री बुकिंग ola की सक्सेस डिसाइड नहीं कर सकती है। पहले भी ऐसी बहुत सारी स्कूटर्स और बाइक हैं जिसने शुरू के 48 घंटे में 1 लाख से ज़्यादा प्री बुकिंग मिली, पर वो अब मार्केट में सर्वाइव नहीं कर पाई। तो क्या इसका मतलब ola भी सर्वाइव नहीं कर पाएगा? तो प्री एजम्पशन करना अभी गलत होगा। आगे हम कुछ ऐसे फैक्टर्स पे बात करेंगे जिससे हमें पता चलेगा कि ola सर्वाइव कर पाएगी या नहीं। अगर ola इन तीन फैक्टर पर सही से वर्क कर लेती है तो मेरे हिसाब से ola हिस्ट्री क्रिएट कर देगी, वरना आप लोग समझदार हैं। First one, satisfactory sales service. Ola आपको 1 लाख से लेके 1,30,000 के रेंज में फीचर्स, रेंज, स्पीड तो बहुत लाजवाब दे रही है, पर आफ्टर सेल सर्विस का क्या? क्या इन लोगों का आफ्टर सेल सर्विस का कैसा प्लान है, क्या प्लान है? क्योंकि अभी मार्केट में लोगों को ज़्यादा नॉलेज नहीं है इसके बारे में और इसके पार्ट्स को लेकर और सर्विस के बारे में, इसलिए ola को एक वेल प्लान्ड स्ट्रक्चर तैयार करना पड़ेगा आफ्टर सेल सर्विस के लिए, अगर उसे मार्केट में सर्वाइव करना है तो। अगर हम आज एप्लीकेशन लगाते हैं अपनी स्कूटरी, स्कूटी की सर्विसिंग के लिए, तो नेक्स्ट डे मैकेनिक हमारे घर के दरवाजे पे खड़ा होना चाहिए। अगर ola इस वाले प्रोसेस में सक्सेसफुल रहती है तो ही ola सर्वाइव कर पाएगी और सक्सेसफुल हो पाएगी। क्योंकि अगर हमने आज एप्लीकेशन लगाई और 5 दिन बाद अगर मैकेनिक हमारे घर पे आ रहा है, डोर स्टेप पे आ रहा है सही करने, तो ये प्रोसेस बिल्कुल ख़राब रहेगा, हम 5 दिन तक वेट बिल्कुल नहीं कर पाएंगे और यहीं पर ola फेल हो जाएगी। फिर हम दूसरे टॉपिक पर बात करते हैं, दूसरे फैक्टर पर बात करते हैं, that is battery issue. Mister Bhavesh Agarwal का कहना है कि ola का जो एस वन वेरिएंट है वो हमें 120 किलोमीटर की रेंज दे देगा इन फुल्ली चार्ज बैटरी। पर क्या ये सच होगा? ये आपको सच लगता है? क्योंकि और ईवीज भी हमें 60 से 70 किलोमीटर का रेंज देती है, तो अगर ola मैक्सिमम 80 किलोमीटर का भी अगर रेंज दे देती है तब भी ola जो है सक्सेसफुल हो जाएगी। क्योंकि रियल लाइफ में और रियल लाइफ में बहुत फ़र्क होता है। उनका कहना है 120 किलोमीटर, अगर मैं मान के चल रहा हूँ अस्सी, अस्सी किलोमीटर भी हमें मिल जाता है तो भी कोई परेशानी नहीं आएगी ola को। अगर इससे कम आ जाता है तो ola को खतरा हो सकता है। फिर, फिर, फिर ola, ola की बैटरी कम से कम 5 साल की लाइफ के संग तो अवेलेबल होनी ही चाहिए, क्योंकि 5 साल से पहले बंदा बैटरी नहीं बदलवाना चाहता है। और अगर साल, और अगर हर साल ola की रेंज बैटरी की लाइफ के संग कम होती जा रही है तो शायद ola सर्वाइव ना कर पाए। मतलब पहले साल तो 80 किलोमीटर का रेंज दे रही है, दूसरे साल उसकी बैटरी थक गई, वो 60 का देने लगी, फिर 50 का देने लगी। अगर ये प्रोसेस रहा, डेप्रिसिएशन रहा, तो शायद लोग ola को ना खरीदें। फिर जो थर्ड फैक्टर आता है वो है ease of charging. Ola company का दावा है कि इसकी बैटरी मात्र 40 मिनट में पूरी चार्ज हो जाएगी हाइपर चार्जिंग स्टेशन पे, और 5.5 घंटे लगेंगे घर वाले चार्जर से। क्या हम लोग रोज़ 36 मिनट हाइपर चार्जिंग स्टेशन पे खड़े रहेंगे?
क्या हम लोग रोज़ साढ़े पाँच घंटे ola को चार्जिंग पर लगाए रखेंगे? यह है कुछ बड़े सवाल जिसका जवाब आने वाला आने वाला समय देगा। क्योंकि अगर हमें कहीं रात में इमरजेंसी पे जाना पड़ा तो ये स्कूटर हमें धोखा दे जाएगा अगर ये चार्ज नहीं हुआ, क्योंकि साढ़े पाँच घंटे घर पे कम से कम लेगा। फिर अगर पूरी रात लाइट नहीं आई तो स्कूटर भी चार्ज नहीं हो पाएगा, मतलब अगले दिन ना कहीं जाने के ना कहीं आने के। और फिर जो लोग थर्ड या फोर्थ अपार्टमेंट में रहते हैं तो क्या लिफ्ट से स्कूटर को ऊपर लेके जाएंगे चार्जिंग कराने के लिए? ये है ola के सामने कुछ परेशानियाँ, पर हर एक परेशानी का एक समाधान भी होता है। इसका समाधान मेरे हिसाब से मैं आपको बताता हूँ। ola को अपनी बैटरी इस हिसाब से डेवलप करनी चाहिए कि वो इन्वर्टर से भी चार्ज हो जाए, कि अगर लाइट ना आए तो बंदा इन्वर्टर से चार्ज करके अपना काम चला ले। फिर ola को हर एक या दो या तीन अपार्टमेंट के, मतलब कुछ अपार्टमेंट के क्लोज में सब अपार्टमेंट कवर करके पास में चार्जिंग स्टेशन खोलना चाहिए, जिससे थर्ड या सेकंड या फोर्थ फ्लोर वाले लोग स्कूटर को अपना चार्ज कर सके, अपना वर्क कर सके। तो गाइस ola के आगे मुश्किलें तो बहुत हैं, पर देखते हैं क्या ola बन पाएगा बाजीगर। आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में यस और नो लिखकर कमेंट कीजिए कि ola बाजीगर बन पाएगा या नहीं। फिर हम देखते हैं कि सबकी ओपिनियन क्या रहती है। सो गाइस ये सब कुछ था मेरी ओपिनियन ola स्कूटर के बारे में, जो कि मैंने रिसर्च करके निकाली है। और गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर प्रेस करिए ताकि हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जय हिंद गाइस।